नमस्कार में हूँ नंदिनी आप देख रहे हैं दा फुल जड़ी परसित भारतिय गाय का लता मंगेशकर नेरविवार 6 फर्वरी साल 2022 की सुबह मुंबई के ब्रीश केंडी अस्पताल में अंतिन सांस ली कई राजनियों के अनेता बॉलिवुड हस्तियां उनके अंतिन दर्शन के लिए दौर पड़ी महीं पर सिवाजी पार्क में उन्हें पुन्य राज के सम्मान दिया गया लता मंगेशकर के निधन पर देशबर में शोक की लहर चावी हर किसी के जुबान पर उनके दौरा गाय गए गाने आ रही है महीं पर भारत में लता मंगेशकर की वदंतियों की तरह रही स्वार कोकीला की उपादी उन्हें भार के पुर प्रधान मंत्री जो आलान नहरू से बड़ी आत्मिहता से दी थी मेडिया रिपोर्स के मतावे दुनिया भर में नाम कमाने के बाद भी लता मंगेशकर का एक सपना उनके साथ ही चला गया वे हमेशा से ही प्रिंसेज ओफ डूंगरपूर का टाइटल अपनी नाम के साथ देखना चाहती थी आपको बता दें कि डूंगरपूर के राजिस्थान के एक रियाइती थी इसी रियाद से जुड़े एक सक्स के साथ लता मंगेशकर के खास रिष्टों की चर्चा म्यूजिक इंडस्ट्री के साथ साथ फिल्म इंडस्ट्री में भी बड़े अदब के साथ की जाती थी आपको बता दें कि भारत के परसिर क्रिकेटर और भारतीय क्रिकेट टीम के मैनेजर रहे राद सीर डुंगरपूर के लता मुगेशकर के बीच बड़ी गहरी दोस्ती थी उनके बीच अपने पन, आत्मेयता और प्यार का एक अटूट नाता था डुंगरपूर राज हुगराने के राद सिंग और लता मुगेशकर की दोस्ती किसी से चिपी नहीं थी लेकिन दोनों का ये रिष्टा कब प्यार में बदल गया इसका हैसास ना लता को हुआ ना ही राज सिंग को इस बीच उन्हें लेकर चर्चाएं आम हो गए थी आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि लता और राज सिंग कभी एक दूसरे के नहीं हो सके लेकिन दोनों ने कभी किसी और से शादी भी नहीं की राज सिंग डूंगरपूर रियायत के राजा रहे लक्षमन सिंग जी के बेटे थे राज सिंग को क्रिकेट और लता मंगेशकर को अवाद से बहुत जादा प्यार था तो वहीं लता मंगेशकर को भी गाने के इलावा क्रिकेट में काफी दिल्चस्पी रहती थी अपनी पसंद के चलते दोनों एक दूसरे के करीब आये और दोस्ती कप त्यार में बदली इसका पता नहीं चला वहीं मेडिया रिपोर्ट के मुताबिक तो राज सिंग ने लता सिंग को पहले मुलकात उनके घर पर ही हुई थी बात है सन 1969 की जब राज सिंग लोग के बढ़ाई करने मुंबई आये थे इसी तो राज सन 1955 से ही राजस्तान के रंजु टीम से व्यचूर गए उसके बाद मुंबई आने के बाद वहां के स्टेडियम में राज की मुलकात लता के भाई हिर्देनात मंगेशकर से हुई उसके बाद हिर्देनात अकसर राज को अपने घर साथ ले जाने लगे और ऐसे में ही राज और लता की पहली मुलकात हुई आपको बता दे कि कहा जाता है कि पहली मुलाकात में उनका जुकाव लतामंगेशकर की और हो गया था तो वहीं बीकानेर की राजकुमारी राजशरी जोकी डोंगरपूर की बेहन की बेटी है उन्होंने अपनी आत्म कथा पैलिस ओफ क्लाउट्स अ मेमोरियम में इस बात का खुलासा किया था कि लतामंगेशकर और राजसिंग के बीद गहरी दोस्ती थी और काफी उन्होंने काफी अनकही बाते भी लिखी थी और आपको बता दे कि जानकारों की माने तो दोनों की शादी इस वज़े से नहीं हो सकी क्योंकि राज़ परिवार इस बात के लिए बिलकुल हामी नहीं भर रहा था कि कोई सधारन परिवार की लड़की डुंगरपूर रियायत की भहु बनी तो वहीं राज सिंग ने तो अपनी परिवार की बात मान ले और राज सिंग का परिवार लता को अपनी भहु बनाने के लिए कभी राजी नहीं हुआ हाला कि राज सिंग ने अपनी परिवार की बात तो मान ले लेकि उन्होंने कभी किसी से शादी नहीं की कहते हैं कि रात सिंग प्यार से लता मंगेशकर गो मिठु भी कहकर बुलाते थे तो वहीं पर लता मंगेशकर ने भी कभी किसी से शादी नहीं की आज के लिए बस इतना ही देश दुनिया की बाकी जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहे और हमारी वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद